क्वेश्चन में हमसे कहा गया है एक ट्राइंगल है PQR जिसमें angle R equals to thrice of angle Q equals to twice of angle P plus angle Q है। तो हमने Q की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो ये बना लिया हमने ट्राइंगल PQR, यहाँ पर है P, यहाँ पर है Q, यहाँ पर है R। चलिए हम एंगल P को X सपोज कर लेते हैं, एंगल Q को Y सपोज कर लेते हैं, एंगल R को Z सपोज कर लेते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, ट्राइंगल PQR में angle P plus angle Q plus angle R तीनों का सम होगा 180 डिग्री। एंगल P हमारा है X, एंगल Q हमारा है Y, एंगल R हमारा है Z। तो angle P plus angle Q plus angle R हो जाएगा X plus Y plus Z, आगे इक्वल्स टू में है 180 डिग्री। अब हम Z को लेफ्ट से राइट में लेकर के जाएंगे, तब हमारा ये इक्वेशन हो जाएगा X plus Y equals to 180 degree minus Z। अब देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास में है angle R equals to twice of angle P plus Q। हमारे पास में है angle R equals to twice of angle P plus Q। तो लिख लेते हैं angle R equals to twice of angle P plus Q। देखिए एंगल R हमारा है Z, तो एंगल R की जगह पर आएगा Z, फिर है ट्वाइस, फिर है ब्रैकेट, ब्रैकेट के भीतर है P plus Q, P हमारा है X, Q हमारा है Y, तो P प्लस Q हो जाएगा X प्लस Y। अब हम इस 2 को राइट से लेफ्ट में लेकर के जाएंगे, तब हमारा ये इक्वेशन हो जाएगा Z upon two equals to X plus Y। तो यहाँ पर हमारे पास में X प्लस Y का वैल्यू आ गया Z अपॉन टू। तो यहाँ से हम X प्लस Y की वैल्यू को यहाँ पर पुटअप करेंगे, यहाँ से हम X प्लस Y की वैल्यू को यहाँ पर पुटअप करेंगे, ठीक है, इस X प्लस Y की जगह पर। तब हमारा ये इक्वेशन हो जाएगा Z upon two equals to one eighty degree minus Z। अब हम इस Z को राइट से लेफ्ट में लेकर के जाएंगे, तब हमारा ये इक्वेशन हो जाएगा Z upon two plus Z equals to one eighty degree. अब देखिए टू इंटू जेड हो जाएगा टू जेड, तो Z upon two plus Z हो जाएगा हमारा Z plus twice of Z upon two, आगे इक्वल्स टू में है 180 डिग्री। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। Z प्लस टू जेड हो जाएगा थ्री जेड, टू को हम क्रॉस में 180 डिग्री के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 360 डिग्री। अब हम दोनों साइड को 3 से डिवाइड कर लेते हैं, 3 से 3 कैंसिल आउट हो जाएगा, 3 से 360 डिग्री को डिवाइड करेंगे तो आएगा 120 डिग्री।
तो हमारे पास में z का वैल्यू आ गया 120 डिग्री। अब देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास में angle R equals to thrice of angle Q है, तो हम लिखेंगे angle R equals to thrice of angle Q। देखिए एंगल आर हमारा है z, तो एंगल आर की जगह पर आएगा z, राइट हैंड साइड में है थ्राइस ऑफ angle Q। देखिए हमने z का वैल्यू निकाला है 120 डिग्री, तो हम z की जगह पर लिखेंगे 120 डिग्री, फिर है इक्वल्स टू, तो लगाएंगे इक्वल्स टू। अब हम इस 3 को राइट से लेफ्ट में लेकर के आएंगे तो ये 120 डिग्री के नीचे डिवाइड में आ जाएगा एंड राइट हैंड साइड में रह जाएगा Q। फिर जब हम 3 से 120 डिग्री को डिवाइड करेंगे तो आएगा 40 डिग्री। तो यहां पर हमारे पास में आ गया angle Q का वैल्यू 40 डिग्री। क्वेश्चन में भी हमसे angle Q का वैल्यू निकालने के लिए कहा गया है, तो यहां पर हमने angle Q का वैल्यू निकाल लिया 40 डिग्री। तो यह आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।